खुद डॉक्टर हैं आप, swadesh deepak के डॉक्टर रहे।
मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, वो मेरे ससुराल में रहते थे अम्बाला कैंट में।
हम्म।
swadesh deepak की पत्नी ने कहा कि ये स्वदेश तो आजकल नौकरी नहीं आता, प्रोफेसर था, बहुत लोकप्रिय प्रोफेसर, उसको लड़कियां घेरे रहती थी, इंग्लिश इतनी अच्छी पढ़ाता था, he was a very popular teacher.
हम्म।
उसने जाना बंद कर दिया यार, वो कहता मैं फेस नहीं कर सकता, मैं कैसे जाऊं, मैं तो क्लास को फेस नहीं कर सकता, डर लगता है मेरे। और ये तो नाटक करता है, दिन भर बैठा खूब सिगरेट पीता है, पंद्रह बीस सिगरेट रोज पीता था, दो तीन पैकेट रोज पीना उसको। तो उसकी पत्नी कह रही है इसको तो केवल आलस से हो गया है, ये आदमी लगता है पत्नी तो कमा रही है, बैठे हुए हैं, वो उसकी बुराई कर रही है। मैंने उसको समझाया कि मैडम इसे ये नहीं हुआ है, ये Depression में जा रहा है, सीवियर Depression है, और आप प्लीज़ मानिए ये Depression है, ये मौत की कहानियाँ लिखता है और मौत की कहानियाँ लिखते लिखते ये Depression में चला गया, इसे कहीं दिखाना पड़ेगा। मैंने कुछ दवाइयाँ भी लिख के दी, जो मैं एक फिजिशियन के तौर पे एक Depression की दवाई दी ना, Depression दवाई दी <clears throat> ना उसको लेके गए वो लोग कि वो उसके वहाँ ले जाएं। टिल वन डे वो बड़ी अच्छी तरह से मैंने लिखा एक, उसको मैंने जो संस्मरण लिखा था उसको मुझे कितने लेखकों ने कहा था आप कहानियाँ लिखिए, आपने कितनी मूविंग कहानी लिखी इसके बारे में। तो इसने एक दिन आ, वो उसने खुद सुनाई मुझे बड़े आराम से बाद में कहानी सुनाई कि डॉक्टर साहब, फिर मुझे लगा यार चलो अब क्या करना ज़िंदगी से। मैं गया, कम वो अभी सर्वेंट आई नहीं थी, वाइफ वहाँ चली गई थी, मैं गया वहीं बाहर ही उनका चूल्हा था और चाय वाय बनाते थे, उसमें मैंने गैस ऑन करी, फिर मैंने गैस जला दी और मैं ऐसे हो गया और जलने लगा। ऐसा बोल रहा है मैं ज, हाँ swadesh deepak मुझे सुना रहा है बाद में इस कथा के बाद।
स्वदेश, स्वदेश।
फिर जलने लगा, मेरा स्वेटर जलने लगा, ठंड के दिनों में मिलेगा। तो फिर मैं आके बैठ गया कि जल रहा हूँ, तो ऐसे बैठ के फिर मुझे लगा यार सिगरेट पी ली जाए आखिरी बार, तो जलते हुए मैं सिगरेट पीने लगा। सुनिए वो कह रहा है कहानी, मैं सिगरेट पीने लगा और तब तक सर्वेंट आ गई, तो उसे कंबल वम्बल डाल के बुझा दिया। तो करीब पैंतालीस परसेंट बर्न हो गया था उनको। तब इनको घर वालों को पहली बार समझ में आया कि Depression में है। तब ये जाके चंडीगढ़ में भर्ती हुआ और तब मुझे पता चला कि इन्होंने आग लगाने की कोशिश की और मरने की। तब मैं चंडीगढ़ इनसे मिलने गया था और चंडीगढ़ की उस मुलाकात का मैंने लंबा सा वागर्थो नया ज्ञानोदय में लिखा था। वो अद्भुत है, पूरी पूरा वो किस्सा ही बहुत अद्भुत है। अगर swadesh deepak का सुनाऊं तो आपका तो पूरा इंटरव्यू उसी में हो जाए, जो जिस ढंग से मैंने उनको वहाँ मिला, वहाँ देखा, उनको एक इतने बड़े लेखक को एक नौवे से कटिंग करते हुए, जो फुटपाथ पे नौवे बड़ा वो लगा देते हैं ना, मेरा रख के काटते हैं, वहाँ जाके बाल कटवा रहा था जब मैं पहुँचा, तो वहाँ से लेके मैं उनको आया। और फिर वो एक दिन फिर उससे ठीक हो गए, ठीक हो गए थे, ये दो महीने वहाँ रहे, उसे भगा रहे थे वो लोग। मैंने यहाँ वहाँ से सिफारिशें करवा के कह के यार कुछ पत्रकारों से भी कि इनको अभी ज़रूरत है वहाँ रुकने की, पीजीआई वाले के बेड चाहिए, मरीज आते रहते हैं।
वहाँ से फाइनली ठीक होके आया। दो साल में कुछ लिखा भी उसके बाद उन्होंने, ये मांडू maine mandu nahi dekha, उन्होंने उसके बाद लिखा है, जब ठीक होने के बाद, पागलपन से ठीक होने के बाद के बीच का पीरियड में, हाँ maine mandu nahi dekha तब लिखा है उन्होंने।
हाँ। क्या रचना है maine mandu nahi dekha हुआ।
और वो एक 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 लिख रहे थे जिससे उसका क्लू मिलता है। एक कहानी उन्होंने मुझे पूरी सुनाई और कहा था, मैंने करीब दस पेज लिख लिए हैं, कि एक आदमी, देख कितनी अद्भुत कथा है, एक आदमी रात में ट्रेन में जा रहा है, उसे नींद नहीं आ रही, वो यूँ देखता जा रहा है और एक खाली स्टेशन उसे दिखता है जहाँ कोई नहीं है, रात के दो बजे हुए हैं, स्टेशन खाली पड़ा है और उसका मन करता उतर जाऊं क्या, और वो उतर जाता है एक अपरिचित जगह जहाँ की वो भाषा भी नहीं जानता, एक विदेशी आदमी है, यहाँ की भाषा नहीं जानता, अंग्रेजी भी नहीं आती उसे, हिंदी जानता नहीं, और एक जगह उतर जाता है वो। कहता अब इसकी कहानी मैं लिखना चाहता हूँ कि कहाँ जाएगा और क्या होगा इसके साथ। तो ये तब लिखने वाले थे, तब वो एक दिन घर से गायब हो गए, तो वो उतर गए, वो उस स्टेशन पर उतर गए। जो कहानी में वो आदमी था वो swadesh deepak था, वो कहानी में जो उतरता था वो जीवन में ही उतर गया और चला गया।